Hello everyone, welcome to my channel mission 2। तो स्टूडेंट्स, आज मैं क्लास टेन का एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर टू करवाने के लिए जा रहा हूँ, ठीक है। इससे पहले वाले वीडियो में क्वेश्चन नंबर मैं क्लियर करवा दिया था, अभी मैं क्वेश्चन नंबर टू को देखने जा रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू हमारा क्या दिया हुआ है, दर्शाइए कि कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस थ्री या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप में होता है जहाँ क्यू कोई पूर्णांक है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसको हम लोग बनाने जा रहे हैं। देखिए स्टेप बाय स्टेप इस चीज़ को समझिएगा, ठीक है। हम लोग को क्या बोल रहा है यहाँ पे कि सिक्स क्यू प्लस वन और सिक्स क्यू प्लस थ्री और सिक्स क्यू फाइव के रूप में होता है समधनात्मक पूर्णांक। क्वेश्चन नंबर टू को कैसे बनाएंगे उस चीज़ को देखते हैं, स्टेप बाय स्टेप आप लोग समझिएगा, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले यहाँ लिखेंगे माना विषम धनात्मक पूर्णांक इज इक्वल टू ए मान लेते हैं, ठीक है। ए क्या है इस चीज़ को सबसे पहले हम लोग इधर देखते हैं साइड में, A is equal to B Q plus R, ये चीज़ हम लोग पहले भी पढ़ चुके थे, ठीक है। हम लोग इसका जो पहले वाले पार्ट है वह उसको हम लोग इसमें देख लिए होंगे, जहाँ पे ए क्या होता था, भाज्य होता था, और बी क्या होता था, भाजक, और क्यू क्या होता था, भागफल, और आर क्या होता था, शेषफल यानी रिमाइंडर वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग को क्या दिया हुआ है, सिक्स क्यू प्लस वन है ना, बी जहाँ पे दिया हुआ है सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस थ्री, इस टाइप से होगा। यही चीज़ क्वेश्चन में हम लोग का पूछ रहा है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे ना, बी इज इक्वल टू क्या मान लेते हैं, सिक्स। देखो बी के जगह में सिक्स है या नहीं है, ठीक है। और जब बी सिक्स है तो यहाँ पे संभावित शेषफल क्या क्या होगा, शेषफल बी से कम ही होगा यानी सिक्स से कम होगा तो जीरो होगा, वन होगा, है ना। ये चीज़ पहले लिख लेते हैं यहाँ पे हम लोग, संभावित, इसलिए संभावित शेषफल क्या क्या होगा, जीरो वन टू थ्री फोर तथा फाइव होगा। वो सिक्स से कम ही होगा, वरना सिक्स होगा तो वो तो पूरा पूरी कट जाएगा वहां पे, और शेषफल फिर हमारा zero one two three four ही होगा, ठीक है। चलो अब क्या लिखेंगे यहाँ पे, संभावित शेषफल क्या हो गया, इतना इतना हो गया, ठीक है। इस चूंकि इसलिए लिखते हैं, है ना, संभावित पूर्णांक। संभावित पूर्णांक क्या क्या हो सकता है जब शेषफल ये सब होगा तो संभावित पूर्णांक हम लोग ऐसा नहीं लिख सकते हैं सिक्स क्यू, जब जीरो शेषफल होगा तो सिक्स क्यू के रूप में होगा, six Q plus zero comma, अगर एक जब शेषफल होगा तो उस समय क्या होगा पूर्णांक, सिक्स क्यू प्लस वन, जब दो होगा तो सिक्स क्यू प्लस two, six Q plus three, six Q plus four तथा लिखते हैं ना, तथा six Q plus four, five, है ना, फाइव के रूप में होगा। ये चीज़ होगा, संभावित पूर्णांक हमारा ये सब हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे कि ये सिक्स क्यू और सिक्स क्यू प्लस टू और सिक्स क्यू प्लस फोर क्या हमारा समधनात्मक पूर्णांक है। यहाँ पे हम लोग लिखते हैं सिक्स क्यू कॉमा, चूंकि है ना, चूंकि लिखते हैं, चूंकि सिक्स क्यू कॉमा जीरो तो खत्म हो गया तो सिक्स क्यू लिख सकते हैं ना, हम्म, उसके बाद six Q plus two, six Q plus four सम धनात्मक पूर्णांक है, इसलिए यहाँ क्या करेंगे हम लोग, इसलिए लिखेंगे, इसलिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, six Q plus one, six Q plus three तथा सिक्स क्यू प्लस फाइव एक विषम धनात्मक पूर्णांक होगा। ये हमारा हो गया इस तरह। इस तरह से आप अगर बना लेते हैं तो हमारे यहाँ से पूरा पूरे नंबर आ जाएगा, ठीक है। हम लोग को सबसे पहले क्या करना है, माना विषम धनात्मक पूर्णांक ए मान लेना है, बी इज इक्वल टू हम जैसे बताएं सिक्स मान लेना है। संभावित शेषफल क्या होगा, सिक्स से नीचे होगा तो सिक्स से नीचे हम लोग zero one two three four five तक लेंगे, ठीक है। संभावित पूर्णांक क्या होगा, जब शेषफल जीरो आएगा तो सिक्स क्यू प्लस जीरो। संभावित पूर्णांक क्या होगा, जब वन शेषफल रखेंगे तो वन हो, हो जाएगा, फिर टू हो जाएगा, थ्री, इसी तरह चलते जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे फिर क्या हम बोले कि सम धनात्मक पूर्णांक हमारा क्या क्या हो गया, सिक्स क्यू प्लस, इसमें छाट लेना है कौन सा सम है और कौन सा विषम है, तो सम वाला को हम एक साइड लिख दिए, हमको प्रूव क्या करना था, विषम धनात्मक पूर्णांक, तो हम लोग क्या लिख दिए, इसलिए six Q plus one six plus comma six Q plus three तथा सिक्स क्यू प्लस फाइव एक विषम धनात्मक पूर्णांक होगा, यही हमारा हो गया, ठीक है। चलो अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री हम लोग का क्या बोल रहा है उसको हम लोग एक बार पढ़ते हैं। किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना की टुकड़ी को 32 सदस्यों वाले एक आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है। दोनों समूहों को समान संख्या वाले स्तंभों को मार्च करना है। उन स्तंभों की अधिकतम संख्या क्या है जिसमें वे मार्च कर सकते हैं? तो देखो इसमें सिंपल क्या है ना कि दोनों का एचसीएफ निकाल देना है, ठीक है। यूक्लिड विभाजन मेथड हम लोग पढ़े थे पहले वाले क्वेश्चन में, तो उसी से हम लोग बना लेते हैं, ठीक है। चलो तो यहाँ पे 616 और 32 का अगर हम एचसीएफ निकालते हैं, लिखेंगे यहाँ पे एचसीएफ किसका किसका, 616 छः सौ सोलह और बत्तीस, इसका एच सी एफ निकालते हैं हम लोग। तो एच सी एफ कैसे निकालेंगे, यूक्लिड विभाजन मेथड से निकालते हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, छोटा को बड़े वाले को छोटा से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो कितना बार में जाएगा, बत्तीस दो बार में जाएगा तो चौंसठ, तो वन ही बार में जाएगा। बत्तीस कितना बचा यहाँ पे, ग्यारह में दो गया तो नौ, यहाँ पे पाँच में तीन गया तो दो, उनतीस, ठीक है। उसके बाद यहाँ हम लोग क्या करेंगे, सिक्स को नीचे ले आएंगे। अब देखते हैं कितना बार में जाएगा, देखो कितना बार में जाएगा ये, तो मैं भी लग रहा है तीन तीन नौ, तीन आठ चौबीस, तीन नौ सत्ताईस, नौ बार में मैं भी चला जा रहा है। देखो तो नौ दूनी अठारह का आठ, हाथ बचा एक, नौ तीन सत्ताईस और एक अट्ठाईस, चलो नौ बार में पूरे पूरे चला गया। यहाँ पे सोलह में से आठ गया तो आठ, यहाँ पे आठ में से आठ जीरो, यहाँ पे जीरो, यानी ये ख़त्म, ठीक है, आठ बचा यहाँ पे। अब देखते हैं ये देखो ये कहाँ पे चला जाता है, ये जो भाजक है भा, भाज्य में बदल जाता है। तो यहाँ पे बत्तीस लिखेंगे, आठ चौके बत्तीस हो जाएगा, यहाँ पे पूरा पूरी कट जाएगा। ये तब तक करना है जब तक आपका शेषफल जीरो ना आ जाए, ठीक है। हमारा शेषफल जीरो आ गया। अब स्टेप को समझते हैं जो हम लोग पहले भी बनाए थे, ठीक है। क्या लिखे थे वहाँ पे हम लोग, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, यही चीज़ था। आप हिंदी से भी लिख सकते हैं यहाँ पे, भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल, ऐसे भी लिखेंगे कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे भाज्य, पहला स्टेप में भाज्य हमारा क्या था देखो तो, तो छः सौ सोलह, छः सौ सोलह, फिर उस समय भाजक कितना था बत्तीस और भागफल कितना था उन्नीस, और शेषफल उस समय कितना आया था जी, अच्छा ये पहला स्टेप में ही कट गया है मे बी। अच्छा शेषफल उस समय कितना आया था उन आठ, है ना। उसके बाद यहाँ पे देखो अवर भाजक भाज्य कितना है बत्तीस, है ना, और ये आठ यहाँ पे हो जाएगा इंटू कितना बार में गया चार बार में, और शेषफल क्या आ गया जीरो। तो हम क्या बोले थे, जब शेषफल जीरो आ जाएगा उसी समय का आपको क्या देखना है, भाजक देखना है, ठीक है। और भाजक हमारा उस समय का कितना है आठ, तो S C F is equal to क्या हो गया हमारा आठ, ये हमारा आंसर हो गया। क्या पूछ रहा है यहाँ पे, स्तंभों की अधिकतम संख्या, तो यहाँ नीचे लिख देंगे हम लोग स्तंभों की अधिकतम संख्या इज इक्वल टू एट, ये हम लोग लिख देंगे, ठीक है।